स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Future Friday में। आज हम लोग बात करेंगे quasars के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए ये है क्या। तो ये समझिए कॉम्प्लेक्स एलिमेंट है यूनिवर्स का, यानी कि यूनिवर्स में बहुत सारी चीज़ होती है जो देख के थोड़ा समझ में आ जाता है। कुछ कुछ चीज़ होता है कि जो हजम ही नहीं होता कि कर क्या रहा है, क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। ये उस डिपार्टमेंट में आता है, इसे मतलब कहिए वेल अंडरस्टूड डिपार्टमेंट में नहीं रखा जाता है। दूसरा, ये बहुत ही ब्राइट होता है पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में, यानी कि आप एक्सरे टेलीस्कोप से देखेंगे तो भी ये दिखेगा, आप इसे लाइट टेलीस्कोप मतलब ऑप्टिकल टेलीस्कोप से देखेंगे तो भी दिखेगा, रेडियो टेलीस्कोप से देखेंगे तो भी दिखेगा। ये काफ़ी ब्राइटनेस वाला होता है। और इसका बात है कि इसे हम लोग रेडियो टेलीस्कोप से पहली बार जब पकड़े थे तो इसका ब्राइटनेस का कोई सेंस ही नहीं बन रहा था, ये बहुत ज़्यादा ब्राइट था। और, अ, मतलब इसके बाद ये समझिए एक मिस्ट्री शुरू हुई। अब बात करते हैं तो जितना हम लोग, अ, technology का इस्तेमाल किए, जितने टेलीस्कोप का इस्तेमाल किए, एक पॉइंट के बाद धीरे धीरे नैरो करते करते, मतलब हम लोग का सर्च फील्ड को नैरो करते करते समझ में आ गया कि कोर में हो क्या रहा है। कोर में बात है ये supermassive black hole है, वो इकलौता चीज़ है जो इतना डेंस हो सकता है कि इतनी ज़्यादा एनर्जी इतने छोटे जगह से रिलीज़ करे। एक कॉन्ट्रास्ट देने के लिए आप ऐसा समझिए, आप मिल्की वे लीजिए, मिल्की वे में कितने सारे स्टार हैं, वो सबको जोड़ के आप एक यूनिट बनाइए और ये छोटा सा quasar जो है उस पूरे यूनिट से ज़्यादा ब्राइटनेस दे देता है। ऐसा सिर्फ एक चीज़ कर सकता है, वो है supermassive black hole. अब बात ये बनता है कि supermassive black hole हर गैलेक्सी के सेंटर में होता है। और ये समझिए कि चूंकि ये ब्लैक होल बहुत मैसिव है और ब्लैक होल का लॉजिक स्टार के उल्टे में चलता है, यानी कि स्टार जो है जितना छोटा होगा उतना लंबा जिएगा और जितना बड़ा होगा उतना जल्दी बूम हो जाएगा। ब्लैक होल एकदम उसका उल्टा चलता है, छोटे छोटे ब्लैक होल तुरंत इवेपोरेट हो जाते हैं, लेकिन बहुत बड़े अगर हो जाते हैं तो वो बहुत लंबा टाइम तक टिकते हैं। तो यही समझिए कि यहाँ पे ये सब जो देख रहे हैं वो ऐसा आराम से हो सकता है कि जिस गैलेक्सी के कारण, जिस गैलेक्सी के सेंटर में वो पूरी की पूरी गैलेक्सी खत्म हो जाए या पूरी की पूरी गैलेक्सी ये खुद ही खा जाए और उसके बाद भी ब्लैक होल बचा रहे, क्योंकि ये बहुत बड़ा होता है तो इसके लिए बहुत लंबी आयु होती है इसकी। मतलब गैलेक्टिक टर्म में बात करें तो इसका आयु होता ही नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा जीरो लगाना पड़ेगा आपको ईयर्स में नापने के लिए। तो यही समझिए। अब बात बनता है कि इतना बड़ा इतना बम चीज़ कहाँ से आता है। इस पे बहुत सारे हाइपोथेसिस हैं। कुछ हाइपोथेसिस सिंपल हाइपोथेसिस है, जैसे कि बहुत सारे छोटे ब्लैक होल एक दूसरे से कोलाइड कर जाएं। कुछ कुछ बहुत कॉम्प्लेक्स हाइपोथेसिस हैं, जैसे कि पूरा जो, अ, स्टेलर क्लाउड था, यानी कि जब बिग बैंग के बाद जो क्लाउड बने जिसमें मतलब हाइड्रोजन एलिमेंट था, उसमें कुछ कुछ रीजन में बहुत हाई स्पीड से कोल-, अ, कोलैप्स होने लगा, तो स्टार बनने की जगह सीधे ब्लैक होल में पहुंच गया। यानी कि मतलब जनरली हम लोग कहते थे कि कोल-, हो रहा है, कोलैप्स हो रहा है, कोलैप्स हो रहा है, फ्यूजन स्टार्ट हो गया, एनर्जी निकलने लगी और एनर्जी बाहर पुश करने लगा, स्टेबलाइज हो गया स्टार फॉर्म में। ये क-, कुछ कुछ केसेस में ऐसा हो सकता है कि अगर बहुत बड़ा स्टार्टिंग मटेरियल लिए और ग्रेविटी का कोलैप्स का स्पीड इतना ज़्यादा कि वो फ्यूजन को फोड़ के अंदर घुस जाए, कि वो न्यूट्रॉन स्टार बनाने लगे, फिर उसको भी फोड़ के अंदर चला जाए, ब्लैक होल में सीधे पहुंच जाए, सीधे ब्लैक होल पहुंच जाए, ये भी हो सकता है, एक हाइपोथेसिस है। ऐसे बहुत सारे हाइपोथेसिस। तो ये समझिए कि हम लोगों को पता ही ये है क्यों है या कैसे है, ये अभी नहीं क्लियर है। मतलब कुछ कुछ गेसेस हैं जो एजुकेटेड गेस कहा जाएगा, लेकिन समझिए अभी एकदम क्लियर नहीं है। लेकिन ये श्योर है कि supermassive black hole है, इसे हर गैलेक्सी के सेंटर में पाया जाता है और यही इकलौता चीज़ है जो इतना बड़ा इफेक्ट रखता है।
अब यहाँ पे बात कर रहे हैं जो Quasar की technology, वो एक कैटेगरी है, समझिए एक बड़े कैटेगरी के अंदर, वो बड़ी कैटेगरी है एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियाई। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है कि ब्लैक होल है, ब्लैक होल खाता है, तो अगर ब्लैक होल खाना खा रहा है उस टाइम वो ग्लो करता है, जिस टाइम वो खाना खा के हजम कर चुका है उस टाइम वो ग्लो नहीं करता है। इसीलिए सारी गैलेक्सीज उतनी ब्राइट नहीं होती जितने Quasars होते हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो अब बात है कि इतने बड़े गैलेक्सी, ये मतलब supermassive black hole को आप खिलाएंगे क्या, तो जनरली दूसरी गैलेक्सी खिलानी होती है। यानी कि जब भी दो गैलेक्सी का मर्जर होता है, जो कि कॉमन चीज़ है, इतने सारे गैलेक्सी, बहुत सारा गैलेक्सी कोलिजन कोर्स में होता है, जैसे कि हमारा एंड्रोमेडा गैलेक्सी से कोलिजन होने वाला है, तो, अ, जो स-, दोनों गैलेक्सी के सेंटर में जो supermassive black hole है दोनों एक दूसरे से कोलाइड कर जाएगा, दोनों एक दूसरे को फीड करेगा। वो कैसे होता है डिपेंड करता है कि कुछ कुछ केसेस में हो सकता है कि दोनों एक दूसरे को ऑर्बिट करने लगे और ग्रेविटेशनल वेव में अपनी एनर्जी रिलीज करके कोलैप्स करें, या हो सकता है कि मतलब एकाएक इतना स्पाइक से सब चीज़ हो जाए कि एक बहुत बड़ा बूम हो और उसमें सब, अ, मतलब एक्रीशन डिस्क फिर से बन जाए और एक supermassive black hole का बड़ा भाई बन जाए। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होती है। और ये एक्रीशन डिस्क जो बनता है ये इतना स्पीड से रोटेट करता है कि इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड बन जाता है, और वो मैग्नेटिक फील्ड जो है ब्लैक होल के कारण से जो बन रहा है वो पोल में एक तौर का समझिए एस्केप डिस्क बना दे रहा है कि मतलब पोल के पास आप जाओगे तो सीधे बाहर निकल जाओगे, मतलब आप ब्लैक होल के अंदर घूम रहे हो, वहाँ घूम में फंसे हुए, लेकिन किसी कारण से आप उसके सेंटर में पहुँच सकते, सेंटर मतलब एज इन लाइक पोल वाले एरिया में पहुँच सकते हो और वहाँ से आप जेट के तौर पर बाहर एस्केप कर सकते हो। तो कई लाइट ईयर तक आप बाहर निकल सकते हो, मतलब इतनी ज़्यादा एनर्जी इसके पोल्स पर डंप की जा रही है कि वो जो आप निकल रहा है पार्टिकल्स ऑलमोस्ट लाइट स्पीड छू रहा है। जैसे कि मैंने पिछला वीडियो बनाया था कुछ दिन पहले जिसमें था कि सोलर विंड में भी काफ़ी एनर्जी होती है, लाइट स्पीड पे नहीं चल रहा है और मतलब इतना धीमा होता है कि आठ लाइट मिनट में हम लोग को पता चल जाता है कि आने वाला है, तो वो कहिए दस पंद्रह घंटे बाद आ जाता है। यहाँ पे ये ऑलमोस्ट लाइट स्पीड छू रहा है, यानी कि जो गैसेस निकल रहे हैं वो फिजिकली उतने तेज चल रहे हैं कि मतलब अगर थोड़ा और तेज चले तो एक्चुअली हंड्रेड परसेंट लाइट स्पीड पहुंच जाएगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी था कि इसके पोल्स में बहुत एनर्जी है और किसी को सही से समझ में नहीं आता कि इतना एनर्जी आ कहाँ से रहा है और वो गैसेस वहाँ जा कैसे रहे हैं, फनल कैसे हो रहा है, कैसे निकल रहे हैं, सिर्फ हाइपोथेसिस है इस जगह पे। लेकिन, अ, जिस फेज में ये होता है, जिस फेज में वो खाना खा रहा था उस टाइम में वो बहुत ब्राइट होता है। और ये बात समझना ज़रूरी है, ये टेम्प्रेरी पीरियड होता है, ये लंबे समय तक नहीं चल सकता, क्योंकि ये जो जिस स्पीड से खाना खाता है ज़्यादा देर टिक नहीं पाता, कुछ मिलियन ईयर्स में नापा जाता है। तो इसीलिए इसको कैटेगरी एक्टिव कहना ज़रूरी है, क्योंकि पैसिव हो गया यानी खा लिया उसके बाद कुछ नहीं होने वाला, उसके बाद आपको नॉर्मल दिखेगा, लेकिन खा रहा है उस टाइम बम बम दिखता है। अब यहाँ पे बात करते हैं, चूँकि ये इतना बड़ा ऑब्जेक्ट है गैलेक्टिक स्केल पे बात, मतलब ये पूरी की पूरी गैलेक्सी को डिफाइन करता है, तो इसका Orientation बहुत मायने रखता है, यानी कि आप किस तरफ से देखते हैं। अगर इसका ऐसा है कि जो डिस्क है उससे जो पोल निकल रहा है, पोल हमारे तरफ अगर एम किया हुआ है तो मतलब कुछ कुछ केसेस में हम लोग लकी हो गए कि पोल हम लोग की तरफ था, लकी एज इन लाइक बहुत दूर से, क्योंकि अगर ये पोल आपके बहुत नज़दीक में रहा तो ये पूरा सोलर सिस्टम स्वाहा कर डालेगा। तो दूर से मतलब कई बिल-, बिलियन लाइट ईयर के हिसाब से बात करें तो, तो अगर ऐसा होता है कि वो बहुत बम बम है, बहुत एक्टिव है, बहुत खाना खा रहा है और उसका जेट जो है, जो सीधा सीधा रियलिस्टिक जेट निकल रहा है, ये सीधे सीधे आपकी तरफ एम किया हुआ है, तो इसे कहा जाएगा, अ, Blazars. अ, तो Blazars जो होता है ये बहुत रेयर होता है, मतलब Quasars आपको जितने मिलेंगे उसमें से कुछ ही Quasars आपको Blazars के पि-, कैटेगरी में मिला, क्योंकि ये Orientation डिपेंडेंट है। फिर होता है कि मान लीजिए ये तो मैंने बताया कि एकदम पोल आपका सीधा एम किया हुआ है, क्या होगा अगर पोल एम नहीं किया हुआ है, आपको साइड से देखने को मिला, ठीक है, ऐसे तो साइड से दिख रहा है, तो उस केसेस में मान लीजिए ये एक्टिव है और उस केसेस में इसका ये बन रहा है, क्या बोलते हैं, रिलेटिविस्टिक जेट जो आउटपुट हो रहा है वो आउटपुट है, वो अभी भी आउटपुट डंप करेगा सराउंडिंग इन्वायरमेंट पर। उस इन्वायरमेंट्स में ये रेडियो वेव के तौर पर बहुत ज़्यादा ग्लो करने लगता है, तो उसे हम लोग रेडियो गैलेक्सी कहते हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, Orientation काफ़ी मायने रखता है इस केसेस में। तो इसीलिए ऐसा नहीं कि बस एक चीज़ बोल दी, Orientation किस डायरेक्शन से देख रहे हैं उस हिसाब से इसे सब कैटेगराइज किया जाता है। अब यहाँ पे बात समझना बहुत ज़रूरी है कि ये बहुत बड़ा Unknown है, क्योंकि ये समझिए हम लोग को अभी इसके लिए आ, मतलब ये एक डायनेमिक सिस्टम है, एक एक्ट मतलब ठंडा पीरियड नहीं है कि ये हो गया ठंडा है सब चीज़ चल रहा है, नहीं, ये हो रहा है, एक्टिव हो रहा है, कैसे म्यूटेट हो रहा है, कैसे इवॉल्व हो रहा है, ये सब Unknown है। इसी कारण से इसके बारे में पूरा जानकारी हमें अभी नहीं है, तो हमें बहुत डेटा चाहिए और बहुत रिसर्च अभी इसमें करना बाकी है। ये समझिए इवॉल्विंग पीरियड फील्ड में कहा जाता है क्योंकि अभी गाड़ी खुली है। और यहाँ पर समझिए कि आ, ये कब था, मतलब ये ईरा अभी नहीं है, ये अर्ली यूनिवर्स में, यानी कि जब यूनिवर्स में बहुत बड़े-बड़े स्टार्स होते थे जो पहले खूब बूम बूम होते थे, उस केसेस में ये ज़्यादा प्रोमिनेंट था। आज के टाइम में ये समझिए ठंडा पड़ गया, मतलब इक्का दुक्का गलती से पूरे यूनिवर्स में इक्का दुक्का दिखने को मिलेगा। जितने पावरफुल, जितने सॉलिड ये सब पहले होते थे अब नहीं होते थे। और आने वाले टाइम में एक बड़ा होने का प्रोबेबिलिटी है जब एंड्रोमेडा गैलेक्सी और मिल्की वे गैलेक्सी जब साथ में भिड़ेंगे तब एक तो दोबारा बहुत बड़ा बनेगा। ये बहुत रेयर होता है और जैसे जैसे यूनिवर्स का एज बढ़ते चला जाता है ये रेयरिटी बढ़ते चली जाएगी। तो हम लोग समझिए ये फेज़ को पार कर चुके हैं, मतलब यूनिवर्स के एज के हिसाब से ठीक है, तो हमारा करंट डेटा पॉइंट है कि ये फेज़ बीत चुका है, ये हमारे भूतकाल में हुआ था। तो समझिए बहुत Unknown है, इसको समझने और गहराई से समझने के लिए बहुत Unknown है। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन quasar के बारे में, छोटा सा सरफेस लेवल। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, किसी ने मिला हो, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिख के मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।